असलाम लेकुम स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब स्टूडेंट्स हम अपना इसलामयात का काम शुरू करने लेगे हैं तो सबसे पहले प्लैनर ओपन कर ले जी वीक एट में हमारे पास प्लैनर नंबर है 24 प्लैनर 24 पर हमारे पास जो है वो रिडिंग है सबसे पहले बूक ओपन कर ले अपनी कुरान मजीद के हमने रिडिंग पढ़ी थी स्टूडेंट्स जी अमीद है आपने इसके इमला के लफाज अपनी नोट बूक कर लिए होंगे स्टूडेंट्स आज के प्लैनर में रिडिंग जो है वो आप लोगों ने सुनानी है तो सबसे पहले आप मेरे साथ एक पर पढ़ ले जी सबक नमबर साथ कुरान मजीद कुरान मजीद अल्ला ताला की आखरी किताब है कुरान मजीद में सब अच्छे काम करने का हुकम दिया गया है और बुरी बातों से रोका गया है कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत सूरत अल्फातिहा है और आखरी सूरत सूरत अन्नास है कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत सूरत अल्बकरा और सबसे चोटी सूरत सूरत अल्कौसर है कुरान मजीद حضرت جبرائیل علیہ السلام लेकर आते थे कुरान मजीद पढ़ने का बहुत सवाब है हजूर सलिल्लाहु अलही वाले विसल्म ने फर्माया कि जो शक्स एक हरफ कुरान मजीद का पढ़े उसको उस हरफ के बदले दस नेकिया मिलती है कुरान मजीद तकरीबन 23 साल की मुद्द में मकमल हुआ कुरान मजीद की सबसे पहली पांच आयात गारे हिरा में नाजिल हुई इन आयात में इनसानों को पढ़ने और इलम हासिल करने का हुकम दिया गया है जी स्टुडेंट्स हमारी रिडिंग यहां पर कंप्लीट हो गई है तो आपने इसको अच्छी तरह से याद तो कर ही लिया होगा तो आप बहतर है कि आप इस रिडिंग को अपने पेरेंट्स तो सुनाएं ताकि अगर आपकी कोई मिस्टेक है रिडिंग में तो आपकी वो भी ठीक हो जाए ओके स्टुडेंट्स इस सबक को आपने अच्छी तरह से समझ के पढ़ना है इससे रिलेटिड आप से कुछ कोस्टन भी पूछे जा सकते हैं ठीक है स्टुडेंट्स अपना ख्यार रखिएगा अल्लाहाफिज